एवरीवन, डिस्क्लेमर पढ़ें और फॉलो करें। Irrigation engineering सब्जेक्ट के बारे में हम पढ़ रहे हैं। ये इंट्रोडक्शन लेक्चर है। Irrigation engineering मीन्स सिंचाई अभियांत्रिकी। तो इस सब्जेक्ट में हम पढ़ेंगे किस तरह हम जो खेत रहते हैं उनमें हम किस तरह पानी का सप्लाई करते हैं। तो irrigation engineering is defined as the process of artificial supply of water to the soil for raising the crop. मतलब irrigation वो प्रोसेस है जिसमें हम आ, पानी का सप्लाई मिट्टी में करते हैं ताकि हम फसल को बढ़ा सकें। और ये जो है आर्टिफिशियल सप्लाई होता है, नेचुरल नहीं होता है। It is the science of planning and designing an effective low cost economic irrigation system tailored to fit the natural condition. Irrigation उस साइंस को कहते हैं जिसमें हम low cost effective economical irrigation system की प्लानिंग और डिज़ाइन करते हैं जो कि उस खेत की नेचुरल कंडीशन को सूट करता है। It is the engineering of controlling and harnessing the various natural system of water by constructing dam, reservoir, canal, headworks and finally distributing the water to the irrigation field. Irrigation engineering में हम क्या करते हैं कि पानी को हम नेचुरल सोर्स से कंट्रोल करते हैं, कलेक्ट करते हैं डैम्स, रिजर्वायर और कैनल्स की मदद से स्टोर करते हैं और फाइनली इसको डिस्ट्रीब्यूट भी करते हैं एग्रीकल्चरल फील्ड में। Irrigation engineering includes the study and design of the work in connection with the river control, the drainage of the waterlogged area and generation of power, hydropower, hydroelectric power. Irrigation engineering में हम एक काम और करते हैं कि हम स्टडी और डिज़ाइन करते हैं वाटर कंट्रोल की। वाटर कंट्रोल मतलब डैम, रिजर्वायर, और इसमें हम ड्रेनेज भी देते हैं वाटर लॉक्ड एरिया में, मतलब जहाँ पानी भरा रहता है वहाँ पे ड्रेनेज की व्यवस्था भी करते हैं और इसमें हम इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट करते हैं।
ओवरऑल हम देखें तो Irrigation Engineering में हम जो भी हमारी फसल है उसमें हम पानी का सप्लाई करते हैं, ये आर्टिफिशियल तरीके से होता है। और फिर पानी को हम स्टोर करके भी रखते हैं डैम रिजर्वायर की मदद से, पानी को हम डिस्ट्रीब्यूट भी करते हैं कैनाल की मदद से, और हम दूसरे काम भी करते हैं जैसे कि पावर, इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन भी करते हैं। यहाँ पे हम देखते हैं कि Irrigation क्यों ज़रूरी है। Irrigation इसलिए ज़रूरी है क्योंकि पूरे साल आ, पानी नहीं रहता है इंडिया में, तो <clears throat> पूरे साल आ, अच्छी बारिश नहीं होती इंडिया में, तो बारिश पूरे बा, पूरे साल पानी अवेलेबल रहे इसलिए हमें Irrigation चाहिए। फिर पानी पूरे इंडिया में एक सा नहीं डिस्ट्रीब्यूट होता है, रेनफॉल नहीं गिरता है ऐसा, इसलिए भी हमें आ, पानी की व्यवस्था चाहिए। फिर इससे क्या होगा कि जो फसल की जा फसल का जो उत्पादन है वो बढ़ेगा। इससे वो उस तरह की फसल हम लगा सकते हैं जो कि पूरे साल उगती है, जैसे कि शुगर केन। इससे हम पूरे साल में दो से तीन फसल ले सकते हैं और इससे हम सूखे सूखे को कंडीशन से हम आ, उसका हम सामना कर सकते हैं। इसके एडवांटेज क्या रहते हैं? एडवांटेज ये रहता है कि इससे फसल का उत्पादन बढ़ता है, इससे सूखे का हम सामना कर सकते हैं और इससे हमें एक ही बरसात के ही सीज़न में हमें मिक्स क्रॉपिंग हमें नहीं करनी पड़ेगी, हम अलग अलग क्रॉप लगा सकते हैं, पूरे साल भर अलग अलग क्रॉप लगा के उत्पादन ले सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या रहते हैं Irrigation के, ये पॉइंट छोड़ दें। इसमें क्या रहता है, वाटर लॉगिंग होता है, मतलब पानी भर जाता है फील्ड में यदि हम ज़्यादा Irrigation करेंगे, उससे फसल ख़राब रहती है। और यदि ज़्यादा Irrigation हम करते हैं तो उससे डैम्पनेस आती है, मतलब उमस और नमी के कारण अलग अलग बीमारियाँ पनपती हैं जैसे कि डेंगू और मलेरिया। और फिर अगला जो इसका डिसएडवांटेज है वो ये है कि इससे पानी के साथ ज़्यादा Irrigation करने से पानी के साथ फर्टिलाइज़र और जो केमिकल्स हैं वो ग्राउंड वाटर में मिक्स हो जाते हैं। फिर इसके डायरेक्ट एडवांटेज क्या हैं ये हम देखते हैं। सबसे पहला है कि इसमें पावर जनरेशन होती है, बिजली बनती है। फिर इसमें ट्रांसपोर्टेशन और नेविगेशन होता है।
मतलब इसमें नाव नाव से हम लोगों को और मटेरियल को ट्रांसपोर्ट भी कर सकते हैं। फिर इसमें ग्राउंड वाटर रिचार्ज होता है, ग्राउंड वाटर का लेवल बढ़ता है। फिर इसमें डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल वाटर सप्लाई अच्छा होता है। फिर इसमें फ्लड कंट्रोल होता है, इसमें एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होता है। Thank you.